चुनाओं की तारीक जो करीब आती जा रही है तो मद्ध प्रदेस में तमाम जो सियासी दल है भाजपा हो या कॉंग्रेस हो सभी सित्रों में सियासत को लेकर तमाम निताओं के दोरे और तमाम संगठन के लोगों के दोरे चल रहे हैं इसी प्रकार आज जबलबुर जिले की पाटन विधान सभा के नुनसर मंडल में किसान मोर्चा भारती जंता पार्टी किसान मोर्चा के प्रदेस अध्यक्ष दर्सन सिंग चौधरी जी पहुँचे हुए है तो उनसे सीधे बात करते हैं और कुछ से सवालों के जवाब उनसे लेना चाहेंगे सबसे पहले जाना चाहूँगा आप किसान संभिलन में आज पहुँचे हैं क्या बात हुई आपकी किसानों से और तमाम जो भारती जंता पार्टी संगठन की लोग थे क्या आपने एक दिसा निर्देस दिये चौनाओ को लेकर हमारे पार्टी के डर्वेस पार्टी है और लगतार चलने वाली है और किसान मोर्चा के माध्यम से हम जो केंदर और राज्य के किसान हिते सी उजना उनको कैंसे नीचे तक ले जाना है यही चर्चा हमारे संभिलनों के द्वारा की जा रही है और इसमें हम अभी जो पूरे जार ग्राम चौंपालनों को आयो जन जिसमें हम लाखों सदस मद्द प्रदेश में नए जोड़कर प्रत्यक्ष भारती जंत पार्टी से जोड़ने का काम हमारा किसान मूर्चा करेगा और इसके साथ साथ आज मानि मुखमंती जी का आभार इसलिए कि जो कमल नाज जी ने स् उसको नीजियर तक ले जाने की योजना हमारे सम्मेलन में बनाएगे प्रदान मंती जी का जो संकल्प है और इस संकल्प की देशा में कैसे उसकी लागत कम हो उत्पादन उसका बड़े उसको सही मूल मिले और जब भी कोई प्राकरतिक आपदा जाए उस आपदा के समय सुरक्षा कबच की भाती सरकार खड़ी रहे तो इस चारो विंदुओं पर हमारी मूलता सरकार काम कर रही है और मद्द प्रदेश का किसान आज से आप 15 साल पहले का मद्द प्रदेश देखेंगे और अपका तो आपको अपने आप स्वत है गवं में घुस्ते से यंतर नजर आता है मैंने शित तोर पर कह सकता हूं कि आगामी समय में भी हमारा मद्द प्रदेश देश में नंबर बन पर आएगा तो किसानों की मेहनत और सरकार की नीतियों के अधार पर आएगा। दो लाग कर जमाफी की बात करी थी लेकिन किसान के साथ छलावा किया है मद्द प्रदेश के मुखमंती मानी सिवराज सिंग्जी ने 213 करड़ रुपिया जमा करकर किसानों के व्याज की गठी उतारने का काम किया है हमारी सरकार किसान को आत्मिर भरता की उल ले जा रही है औ हम किसान के खेत में अभी तीन फेस विजली 24 घंटा परदाय करेंगे मूं की भुकतान को लेकर किसानों ने काफी बाहर मांगी अभी कुछ भुकतान रुका हुआ है पूरे मद्द प्रदेश में बाहर भुकतान बहुत सही तरीके से लेकिन कुछ शिकायत आई है मेरी भी म सिग्र उन किसानों का और आपके माद्दम से भी कोई किसानों का जानकारी मिलती तो हम उस पर तत्काल कारवाई करवा कि उनका भुकतान करवाएंगे सनातन धर्म को लेकर बहुत सी टिपडियां सामने आरे क्या कहेंगे उस पर जिन्होंने नहिंदुत को समझा है ये तो वो लोग हैं जिन्होंने राम पर प्रस्ण चिन्न खड़े किये थे ये वो लोग हैं जिन्होंने मंदिर के स्थान पर प्रस्ण चिन्न खड़े करे थे प rubbish को मैं चैनात्न को कोई नहीं मिटा सकते ये चणातन की प्रदैतियों परदियों सिब्सक्राइए नहीं मीटा सकते ये तेन प्रदियों किसानों के नगे तमाम मुद्दों पर जिन्हों पूरी बेभाकी से बात रखी दिंझा फफ़ाब दिए हालां कि जा बिदानसभा के चुनाओं में चीट आइड इक कि देखना होगा की जिदर पीतर किशानों की न वो मत रहता हो वह सरकार चाहे प्रदेश में वह यहो ही राज करती है यह तो आने वाला वっちゃ इक है कि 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 बैटता है धर्म गौतम IBC 24 जवलपूर